Hello everyone, welcome to Lochan Academy. तो लोचन अकेडमी में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अर्शिता अग्रवाल और आज के इस करंट अफेयर्स के डिस्कशन में हम डिस्कस करेंगे प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना। तो हाल ही में ये योजना इनॉग्रेट करी गई हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 24 अप्रैल 2020। 24 अप्रैल को मनाया जाता है पंचायती राज दिवस। तो इसी दिन इस योजना को लॉन्च किया गया। यह है प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना। स्वामित्व का मतलब होता है ओनरशिप, यानी किसी चीज़ को अपनाना। और ये किस लिए है ये स्कीम? ये है रूरल इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, को आगे बढ़ाने के लिए। तो क्या है ये स्कीम, इसके क्या फीचर्स हैं, क्या सिग्निफिकेंस है, ये हम आगे लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और हम नेशनल पंचायती राज दिवस के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो पहले क्वेश्चन देखते हैं जिसका जवाब मैं बाद में दूंगी। The PM Swamitva scheme is an initiative of which of the following ministry? तो प्रधानमंत्री Swamitva Scheme इनमें से किस मिनिस्ट्री की स्कीम है? आपके ऑप्शंस है A ministry of rural development, B ministry of finance, C ministry of human resource and development और D ministry of Panchayati Raj. Comment section में आप इसका आंसर दे सकते हैं, मैं भी कमेंट सेक्शन में ही इसका आंसर डालूंगी। नाउ ये जो स्वामित्व योजना है ये लॉन्च किया गया था on national Panchayati Raj day, that is 24 April. You have to remember this date, it is very important. It was launched on a pilot basis in 6 states. तो 6 राज्यों में ये शुरू किया गया। काहे के लिए है ये? जो मेन पर्पस है इसका वो है रूरल इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, को आगे बढ़ाने के लिए। तो इसमें क्या होगा? Mapping of rural inhabitant land through drones and new technology. तो जो जहाँ पे जो रेजिडेंशियल एरिया होता है, रूरल रेजिडेंशियल एरिया, उसको मैप करना, उसको नापना, उसकी ओनरशिप देखना कि कौन ओन करता है उस लैंड को, वो ड्रोन्स और नए टेक्नोलॉजी से करेंगे। टाइटल डीड्स देंगे to be issued on the basis of mapping. जैसे मान लीजिए आप कोई ज़मीन खरीदते हैं तो उस ज़मीन की आपको एक टाइटल डीड मिलती है, यानी कि वो आपकी ज़मीन है। तो उस तरह से इस स्कीम के अंदर भी टाइटल डीड दी जाएगी। Swamitva to people through identification of property rights. तो ओनरशिप मिलेगी लोगों को प्रॉपर्टी राइट्स को आइडेंटिफाई करके कि ये पर्टिकुलर इंसान की प्रॉपर्टी है, ये इसकी प्रॉपर्टी है। ऐसे जो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स है रूरल इंडिया में वो सेटल किए जाएंगे। रेवेन्यू कलेक्शन और प्लानिंग को भी सही किया जाएगा। तो ये ऊपर ऊपर से आप देख सकते हैं कि स्वामित्व योजना क्या है। ठीक है, अब आगे डिस्कस करते हैं। So PM Swamitva Yojana has been launched on the occasion of Panchayati Raj Day, that is on 24th April.
It is basically for integrated property validation solution for rural areas in India. तो जो प्रॉपर्टी है उसको वैलिडेट करना कि ये किसको बिलोंग करती है, कोई डिस्प्यूट्स तो नहीं है उसके बारे में, रेवेन्यू कलेक्शन, वो सबको इंटीग्रेट करना, एक साथ लाना और उससे रिलेटेड सोल्यूशन प्रोवाइड करना, और सब कुछ कहाँ, रूरल एरिया में। ठीक है। Anyone can check the complete details about the land, plans of development, progress report etcetera on this single Swamitva portal. तो जो लैंड के बारे में जो भी जानकारी जाननी है, क्या डेवलपमेंट होने वाला है, क्या प्रोग्रेस है, वो हम सब Swamitva portal के थ्रू जान सकते हैं। तो ये बेसिकली किसके लिए है? To map residential land ownership in the rural sector. ये हमने पढ़ा कि मैप करना रूरल रेजिडेंशियल जो लैंड है उसको। ठीक है। Now basically क्या है, it is a unified portal. तो it is a single interface for the gram panchayats in order to prepare and implement their gram panchayat development scheme. Now her gram panchayat की एक डेवलपमेंट स्कीम है, तो उसको प्रिपेयर करना और इम्प्लीमेंट करना, उसके लिए एक सिंगल विंडो प्रोवाइड की गई है, जिसके बारे में आपको, जहाँ से आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ठीक है, ये है तो आपका gram panchayat डेवलपमेंट स्कीम जो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने शुरू किया था for integrated development of the gram panchayat level to focus on communities needs and priorities. तो ये मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने शुरू किया था कि जो gram panchayat की नीड्स हैं, जो वहाँ पे जो कम्युनिटी उसकी नीड्स है, क्या उसको ज़रूरत है, क्या प्रायोरिटी है, उस पर फोकस किया जा सके। ये जो GPDP है या फिर GPDS, ये पार्ट है विजन डॉक्यूमेंट 2024 का मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज का। तो 2024 का जो विजन डॉक्यूमेंट है कि इतना डेवलपमेंट होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज का, ये उसका पार्ट है। तो इसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए और अच्छे से प्रिपेयर और इम्प्लीमेंट करने के लिए ये बनाया गया है Swamitva portal, जो स्वामित्व योजना आया है। ठीक है। Central government has launched Swamitva scheme under which the government has also launched the E-Gram Swaraj portal. तो Swamitva Scheme के अंडर आता है E-Gram Swaraj Portal. अभी हम दूसरे लेक्चर में डिस्कस करेंगे E-Gram Swaraj Portal के बारे में। Now the demarcation of inhabited land in rural areas will be done using technology of drones in collaboration with latest survey methods. तो जो लैंड को कैसे डिमार्केट मतलब नापना कि ये किसकी है, इस तरह से डिवीजन करना लैंड का, ये सब कैसे होएगा ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी से। ये किस किस डिपार्टमेंट को हेल्प करेगी, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज को हेल्प करेगी, स्टेट पंचायती राज डिपार्टमेंट को हेल्प करेगी, रेवेन्यू डिपार्टमेंट को हेल्प करेगी, सर्वे डिपार्टमेंट को हेल्प करेगी। कि अब मान लो रेवेन्यू डिपार्टमेंट को किससे कितना रेवेन्यू कलेक्ट करना है ईजिली पता लग जाएगा।
कहाँ पे कितने लोग रहते हैं, कितनी ज़मीन है, किसको बिलोंग कर सकती है, इन सब चीज़ों का सर्वे आराम से हो जाएगा। So this facility is expected to reach about 1.25 lakh panchayats all over the country. करीबन 1.25 लाख पंचायत्स को ये के पास पहुंचाया जाएगा और उनको बेनिफिट करेगी। ठीक है। नाउ अब बेनिफिट क्या है? For streamlining planning, revenue collection and provide clarity over property rights in rural areas. ये हमने पढ़ लिया कि planning, revenue collection, property rights को समझना आसान हो जाएगा। Open up avenues for applying for loans from financial institutions by the owners. अगर लोन अप्लाई करना है तो मेरी इतनी ज़मीन है तो मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के पास आराम से जा सकती हूँ अपने पेपर्स लेके कि हमें सरकार से ये पेपर्स मिले हैं। Disputes related to property would be settled, क्योंकि टाइटल डीड्स मिल जाएंगी इस स्कीम के थ्रू, तो वो सब डिस्प्यूट्स नहीं होगा कि किसकी प्रॉपर्टी है। जैसे हमने मूवीज़ वगैरह में देखा होगा कि बहुत आपस में लड़ाई होती है ज़मीन को लेके, तो वो सब क्लियर हो जाएगी। तो ये है बेनिफिट्स इस स्कीम के। अब हम डिस्कस करते हैं, हम शुरुआत से डिस्कस कर रहे थे नेशनल पंचायती राज डे के बारे में, तो हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं। 24 अप्रैल को मनाया जाता है हर साल। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 73rd amendment act 1992 ये अप्रूव किया गया था और फोर्स में आया ये 24 अप्रैल 1993 में। जो 73rd amendment act 1992 था उससे क्या आया था, हमारा पंचायत कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था पार्ट 9 में। इसमें 11 शेड्यूल है, 29 टॉपिक्स कवर करता है from article 243 to article 243O। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा कि पार्ट 9 किस चीज़ से रिलेटेड है। It is related with the panchayat. तो यहाँ पे क्या है, it gives the right to set up village panchayats and give them the authority to work as self government. तो महात्मा गांधी जी ने कहा था कि जो बेसिकली जो वायलेंस वगैरह होता है वो हट जाएगा और लोगों की ओपिनियन को ज़्यादा बढ़ोतरी मिलेगी अगर हम पंचायत बना देंगे। तो बेसिकली ये डिसेंट्रलाइजेशन के लिए है, for decentralise political power. First national panchayat day कब मनाया गया था? 2010 में। This is very important. Now अब इस दिन क्या होता है, जो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है वो कॉन्फ्रेंस कंडक्ट कराती है, रिवॉर्ड्स देती है, जैसे पंचायत सशक्तिकरण करण पुरस्कार या राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार जो बेस्ट परफॉर्मिंग पंचायत होते हैं उनके लिए। और इस साल और अवार्ड्स दिए गए, जैसे नानाजी देशमुख गौरव ग्राम सभा अवार्ड, बाल सुलभ gram panchayat अवार्ड और gram panchayat विकास योजना। ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो मेन क्वेश्चन बन सकता है कि नेशनल पंचायत डे कब मनाया गया। ठीक है, राजस्थान पहला स्टेट था that carried the Panchayati Raj system in 1959 during the times of late Prime Minister Jawaharlal Nehru.
तो ये था about National Panchayati Raj Day. So this was all about this topic. Please, if you like the video, please subscribe to our channel and please press the bell icon that whenever I post a next video, you will get a notification. So this was all for today. Now we'll be meeting again with the new topic. Thank you so much.